यार ये बीसीसीआई वाले कब सुधरेंगे? ये पिछले तीन महीने में तीसरा टेस्ट मैच है जहां पे बिना एक बॉल फेंके ही मैच कॉल्ड ऑफ हो गया। पहला टेस्ट मैच अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के खिलाफ जो नोएडा में हुआ था, वहां पे बिना एक बॉल फेंके हुए ही पांचों के पांचों दिन कॉल्ड ऑफ हो गया। दूसरा इंडिया और बांग्लादेश के खिलाफ कानपुर में दो दिन बिना एक बॉल फेंके ही मैच कॉल्ड ऑफ हो गया। और तीसरा आज का बिना एक बॉल फेंके ही आज का डे कॉल्ड ऑफ हो गया। भाई साहेब, तुम्हें पहले से नहीं पता होता है कि जहां पे बारिश नहीं है वहां पे मैच रखवाएं? कहने को तो हम तो दुनिया के रिचेस्ट बोर्ड हैं, लेकिन जब मैच करवाने की बारी आती है तो हम ऐसे ग्राउंड पे रख देते हैं जहां पे मैच ही नहीं हो पाता। भाई बीसीसीआई के पास पचास ग्राउंड है, लेकिन जब मैच खेलने की बारी आती है तो ऐसे ग्राउंड पे रख देंगे जहां पे मैच ही नहीं होगा। विराट कोहली कितनी बार बोल चुका है कि भाई साहब आप पांच ऐसे ग्राउंड बनाइए जहां पे विदेशी टीमें आके खेल सके और जिसपे प्रॉपर फैसिलिटी हो, लेकिन इनको नहीं, इनको पूरे इंडिया में करवाना है। भाई साहब पचास स्टेडियम में कुछ ऐसा भी स्टेडियम है जहां पे तिरपाल भी नहीं है सही से, जहां पे बारिश होती है वहां पे ढकने के लिए तिरपाल भी नहीं होती है। आज जो चिन्नास्वामी में हो रहा था वहां का ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा था, लेकिन बारिश रुके तब ना ड्रेनेज सिस्टम काम में आए। ये लोग जब मैच रखते हैं उससे पहले क्या वेदर रिपोर्ट नहीं चेक करते हैं? यार कहने को दुनिया का नंबर वन क्रिकेट बोर्ड हो, यार कुछ दूसरे क्रिकेट बोर्ड से सीखो, ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड से ज़्यादा स्टेडियम नहीं है उनके पास, लेकिन जितने भी क्रिकेट स्टेडियम है ए वन फैसिलिटी के, ए वन फैसिलिटी के क्रिकेट स्टेडियम है। हमारे पास दुनिया के रिचेस्ट बोर्ड, और हरकतें इनके देखो, पाकिस्तान भिखारिस्तान वाले करने लगते हैं। मैं बोलता हूं अब कौन इसका जिम्मेदारी लेगा अगर ये पांचों के पांचों दिन मैच नहीं हो पाता? जैसा कि वेदर रिपोर्ट बता रही है पांचों दिन बारिश है, पांचों के पांचों दिन बारिश। अगर एक दिन भी मैच ना हो और मैच बिना रिजल्ट के खत्म हो जाए तो इंडिया का डब्ल्यूटीसी में क्या पोजीशन रहेगा? इसका जिम्मेदारी कौन होगा? अभी इंडिया डब्ल्यूटीसी में नंबर वन पे चल रही है, लेकिन ये मैच ड्रॉ होने के बाद इंडिया के ऊपर एडेड प्रेशर होगा, जिसका जिम्मेदारी बीसीसीआई लेगी। उसे एक टेस्ट एक्स्ट्रा ऑस्ट्रेलिया में जाके जीतना पड़ेगा, जो कि आसान नहीं होगा। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी वैसे ही बहुत ज़्यादा हार्ड है, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में जाके हराना ही एक बहुत बड़ी बात है। ऊपर से एक आप एडेड प्रेशर लेके जा रहे हैं कि हमें एक टेस्ट ज़्यादा जीतना होगा डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेलने के लिए, तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? मैं वो जानना चाहता हूँ, वो कौन आदमी है जो बताए कि मैं इस बात की जिम्मेदारी लेता हूँ, अब आगे से इंडिया के जितने भी मैच होंगे उसमें बारिश नहीं होगी। यार किसी एक मैच में हो जाती कि हर एक मैच में जब देखो यही दिक्कत, जब देखो यही दिक्कत। यार एक प्लानिंग नाम की चीज होती है, प्लानिंग किया करो कि कहाँ पे टाइम में बरसात होगी, कहाँ पे इस टाइम में बरसात नहीं होगी। जहाँ पे बरसात नहीं होगी वहीं पे मैच करवाओ। इससे नुकसान इंडिया को ही है, न्यूजीलैंड को क्या घंटा नुकसान है, वो तो पहले से डब्ल्यूटीसी से बाहर है।
नुकसान हम लोगों का ही हो रहा है, इसीलिए बीसीसीआई से दरख्वास्त है कि कृपया आप इन चीज़ों पर ध्यान दें और आगे आने वाले मैचों में ख्याल रखें कि जहां पे बारिश ना हो वहां पे मैच करवाया जाए।